Hello everyone, मैं मनीसा भारत वाज मैं आपने यूटुब चैनल पे आप सरी का स्वागर करती हूँ और आज में सेहर करने वाले हूँ मसाला मठ्री तो चलिए वीडियो को कंटिनीव करते हैं और बिना इसकिप किये हुए वीडियो को लाज पर जैनू देखें मसाला मठ्री बनाने के लिए हमें इंसारी शामगरी की आविशकता है मैदा, बेशन, ब्लैक पेपर, हेंग, अजवाइन, तेल, लाल मिर्ची पाउडर, गरम मशाला, नामक, चाट मशाला, घनिया पाउडर, हल्दी पाउडर और हम इसके लिए एक टूर दयार कर लेते हैं जिसके लिए सबसे पहले हम मैदा लेंगे, अजवाइन, नामक, और तेल इसे हम चेक कर लेते हैं, मैदा हमारा अच्छी तरह से मूठी में बंध रहा है, मतलब मोयन हमारा सही है अब हम गरम पानी से इसे डो तयार कर लेंगे नॉर्मल गरम पानी हमें चाहिए, इससे हमारा जो मत्री है वो बहुत ही क्रिस्पी बनता है मैदा हमारा लग चुका है उसे हम निकाल के कटूरी में रख देते हैं, और वापस से उसे में हम एक कटूरी बेसन लेंगे धनिया पाउडर चाट मशाला नमक हल्दी पाउडर लाल मिर्ची पाउडर हजवाइन, हजवाइन को हम हाथ से क्रस करके डालते हैं गरब मशाला अब हम इन सबी को अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं इसे भी हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे हिंग ब्लैक पेपर इन सबी को भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और हम थोड़ा थोड़ा पानी करके इसका एक सक्त डोर तयार कर लेंगे डोर हमारा तयार हो चुका है अब हम इसे भी निकाल लेते हैं अब हम मैदा को लेंगे और इसे गोल सेप में कर लेंगे हाथों से गुमाते हुए तिकी के सेप में कर लेंगे और हाथ से थोड़ा थोड़ा दबाके इसे फैला लेंगे आप इस रेसिपी को एक बार जरूर ट्राइ करें और कॉमेंट चेक्शन में कॉमेंट करके बताएं कि आपको यह रेसिपी कैसा लगा अब हम इसके उपर पानी लगा देते हैं ताकि बेशन का जो हम डो डालेंगे वो अच्छी तरह से इसमें चिपक जाए अब हम बेशन को भी लेंगे और इसे अच्छी तरह से मसल मसल के इसे भी हम गोल टिकी के सेप में कर लेंगे मैदा के बराबर का इसे हमें फैला के कर लेना है और अब हम मैदा के उपर इसे चिपकाएंगे हधिलियों से दबाते हुए इसे हम चिपका लेते हैं अच्छी तरह से चिपकाने के बाद इसे हमें बेलन की मदद से बेल लेना है इसे हमें पतली बेलना है जितना इसे फैला सके इसे हमने बेल लिया है इसका थिकनेस हमें ऐसा रखना है और अब हम इसके उपर पानी लगा के इसका एक रोल तयार कर लेंगे एक साइड से इसे हमें थोरा थोरा उठाते हुए और दोनों किनारों से दबाते हुए अच्छी तरह से दबाते हुए और हम इसे फोल्ड कर लेंगे दोनों हाथों से दबाना है और इसे फोल्ड करते रहना है पानी जो हमने लगाया है उसकी वज़से ये अच्छी तरह से छिपक जाता है लेकिन हाथों से इसे हमें अच्छी तरह से दबाना है और अब हम इसे रोल करके इसे हम फैला लेते हैं दोनों हाथों से दबाते हुए और अब हम इसे फैला लेंगे इसे हमें ज्यादा मोटा नहीं रखना है मैंने इसे फैला लिया है और चाकू की साहता से हम इसके दोनों किनारों को काट के अलग कर देंगे और बाकी को हम पीस में काट लेते हैं इसे हमें ज्यादा मोटा नहीं रखना है हमें इसकी मोटाई आदे एंच रखनी है और देखिए इसका डिजाइन कितना अच्छा लग रहा है मैंने सारे पीसे को कट कर लिया है आप चाहें तो इसे ऐसे भी फ्राई कर सकते हैं या तो अथेलियों से दवा के थोड़ा सा इसे पतला कर दें या तो इसे बेलन की मदद से हलका हलका बेल दे आप इसमें से तीनों में से कोई भी स्टेप को कर सकते हैं अब हम गैस पे एक पैन को चड़ा दिये हैं पैन हमारा गरम हो चुका है और अब हम इसमें तेल को डाल देते हैं तेल हमारा गरम हो चुका है और अब हम इसमें साड़े मठ्री को डाल देते हैं तेल को हमें मीडियम ही गरम करना है और स्लो को लो रखना है मैंने इसमें सारे मठ्री को डाल दिया है और इसे जलाते हुए हलके हलके घुमा देंगे और अच्छी तरह से इसे हमें क्रिश्पी होने तक पकाना है आप इसे बनाके एक महिने के लिए इस्टोर करके रख सकते हैं यह मठ्री बच्चों को बहुत अच्छी लगेगी एक बार जरूर ट्राई करें इसे आप सामकी चाई के साथ स्नेक्स के तौर पे सर्व कर सकते हैं हमारा जो मठ्री है वो हलकर सा गोल्डेन हो चुका है अब हमारा मठ्री हो चुका है और अब हम इसे निकाल लेते हैं हमारा सारा मसाला मठ्री फ्राई हो चुका है और अगर आपको यह रिसीपी अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक यू